पीवी नरसिमहा राव चोधरी चरण सिंग और डॉक्टर M.S. स्वामी नाथन को भारत रतन दिये जाने का कॉंग्रेस ने स्वागत किया है मगर इसके साथ ही कॉंग्रेस नेता की ओर से कुछ बेहुदा बाते कटिवे सवाल खड़े किये गए जैराम रमेश ने सुकुरवार को एक्सपर पोस्ट करके कहा किया कि स्वामी नाथन फोर्मूले के आधार पर किसानों को न्यूंतम समर्थन मुल्ये MSP कब दिया जाएगा उन्होंने लिखा पीवी नरसिमहा राव चोधरी चरण सिंग और डॉक्टर MS स्वामी नाथन जी भारत के रतने थे और सदेव रहेंगे उनका योगदान अभूत पूर्वे था जिसका हर भारत्य सम्मान करता है जैराम रमेश ने कहा डॉक्टर स्वामी नाथन फॉर्मुले के आधार पर किसानों को न्यूंतम समर्थन मुल्य का कानूनी दर्जा दिये जाने पर मोदी सरकार चुप है प्रधानमंत्री मोदी की हट धर्मिता के कारण 700 किसान आंदोलन के दुरान सहीद हुए मगर सरकार ने किसानों के साथ वादा खिलापी की आज भी किसान दिल्ली कूच के लिए तयार बैटे हैं मगर सरकार कोई सुनवाई नहीं कर रही उन्होंने कहा कि भारत जोडो नियायात्रा में किसानों को नियाय दिलाया जाना एक मुख्य उद्देश्य है किसान नियाय के लिए हमारी मांग है कि स्वामी नाथन फोर्मूले के आधार पर किसान को MSP देने की गारंटी कानून दिया जाए वहीं पूर्वे प्रधानमंत्री चोधरी चर्ण सिंग जी और स्वामी नाथन जी को सही माईनों में सरदान जली होगी कॉंग्रेस संसद्य दल की प्रमुख सोन्या गांधी ने नरसिमा राव को भारत रत ने दिये जाने की घोशना का स्वागत किया इस बारे में पूछे जाने प्रसोन्या गांधी ने संसद्य परिसर में समान दाताओं से कहा I welcome it मैं इसका स्वागत करती हूँ वही नरसिमा राव की बेटी वे एवं भारत राष्ट समी थी PRS से विदान परिसद सदश्य वाणी देवी ने देश के सर्वोच नागरी के सम्मान भारत रतन के लिए अपने पिता को नामीत किया जाने की सुकुरवार को सरहाना की और इस निरने के लिए प्रधानमंत्री मोदी का आभार जताया वाणी ने कहा कि नरसिमा राव उस वक्त प्रधानमंत्री बने थे जब देश मुष्किल समय का सामना कर रहा था उन्होंने सुधारों को लागू किया जिसकी पूरे विश्वे ने सरहाना की उन्होंने कहा दलगत भावना से उपर उठकर राव ने प्रधानमंत्री रहने के दुरान सुधारों की पहल की और अर्थ वबस्ता से लेकर विदेश मावलो जैसे छेत्रों में समश्याओं का इस्ताई समाधान तलासा वाणी ने कहा भारत रतने सर्वोच नागरीक सम्मान है हलांकि इसमें कुछ देर हुई लेकिन ठीक है तेलं प्रधानमंत्री इंद्रेंद्र मोधी ने सुकुरवार को खुद एक्स पर पोश्ट के जरिये यह जानकारी थी ऐसे में क्या कहना है आपका इस पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा जय हिंद जय भारत